में वैक्सीन के ट्रायल्स बहुत ही स्लो चल रहा है, उससे फास्ट तो 2G internet connection है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं ना, ये वीडियो के अंत तक आप समझ जाओगे। तो बने रहिए मेरे साथ ही वीडियो में ताकि मैं आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे पाऊं। नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दो ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। दोस्तों इसके पीछे दो मेजर रीजंस है जो आप ये वीडियो के एंड तक समझोगे, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी कहानी समझाना चाहूंगा जिसमें आपको रीजन वन मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे कोविशील्ड के ट्रायल्स ना वो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अगस्त से स्टार्ट हुए इंडिया में, भारतीय विद्यापीठ पुणे में, जहां पे उस दिन दो लोगों को वैक्सीन मिली। एक 48 ईयर ओल्ड डॉक्टर थे और दूसरे 32 ईयर ओल्ड पीएचडी होल्डर थे। ये डॉक्टर की कहानी आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन एंड इंस्पायर ज़रूर से करेगी। यहाँ पे दोस्तों आज से 10 साल पहले जब स्वाइन फ्लू के ट्रायल्स चल रहे थे तब ये डॉक्टर ने वो वैक्सीन भी ली थी as a part of trial. ठीक है, आज सबसे पहले इंडिया में कोविशील्ड उन्होंने ही ली है। इतना ही नहीं, उनकी एक डॉटर है 21 ईयर ओल्ड, जब 2014 में सर्वाइकल कैंसर वैक्सीन के ट्रायल्स हो रहे थे तब भी उनकी डॉटर ने उसमें पार्टिसिपेट किया था। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज के टाइम में मैं चैलेंज करता हूं आपसे, आप पूछिए अपने मम्मी पापा से, आपके पेरेंट्स से, आपके एल्डर्स से कि मैं वैक्सीन के ट्रायल्स में पार्टिसिपेट करना चाहता हूं, आपको पहला आंसर नो ही मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये रिस्की है, ये रिस्क नहीं लेना चाहिए, कोई और करेगा। यहाँ पे दोस्तों ये सबसे बड़ा रीज़न है कि ट्रायल्स स्लो चल रहे हैं। यहाँ पे जितना इंपॉर्टेंट है वैक्सीन का सब तक पहुंचना, उससे कहीं गुना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वैक्सीन के ट्रायल्स में पार्टिसिपेट करना। मैं आपको बार-बार कह चुका हूं कि गुजरात में ये वैक्सीन के ट्रायल नहीं हो रहे हैं, अगर होते मैं वहां पे सबसे पहले पहुंचता, क्योंकि ये एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो ये सबसे बड़ा रीज़न है कि ट्रायल स्लो चल रहे हैं। और दूसरा रीज़न जो है वो अगेन पॉलिटिकल है, पॉलिटिकल है जिसके डीप में मैं नहीं जाऊंगा, ये वर्ड सफिशिएंट है, आप समझ जाओगे ये क्या हो रहा है। आशा रखता हूं ये दो रीजंस आपको समझ आए होंगे। और एक आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर हो रहे हैं ना तो अप्लाई करो, इससे वैक्सीन को जल्दी अप्रूवल मिलेगा, ट्रायल जल्दी कंप्लीट होगी। मुझे पता है आप में से काफ़ी लोग ये वीडियो को शेयर भी नहीं करेंगे क्योंकि ये वैक्सीन रिलेटेड नहीं है, लेकिन कर दोगे ना तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। लाइक करो, शेयर करो, नीचे कमेंट में बताओ कि आप क्या सोचते हो। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।